दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि वजन कम होने से आपको क्या नुकसान हो सकते हैं, वजन कम होने के क्या कारण होते हैं और सही तरीके से वजन को कैसे बढ़ाया जा सकता है। वजन कम होने का उतना ही नुकसान होता है जितना वजन ज्यादा होने का। अगर कोई पुरुष अंडरवेट है तो उसके जल्दी मरने की संभावना 140% है और अगर कोई महिला अंडरवेट है तो उसके जल्दी मरने की संभावना 100% है। कहने का मतलब यह है कि अंडरवेट होने से उम्र कम होती है और महिलाओं के मुकाबले पुरुषों को अंडरवेट होने का नुकसान ज्यादा होता है। अगर हम अंडरवेट होने का कंपैरिजन करें मोटापे के साथ, तो अगर किसी को मोटापा है तो उसके जल्दी मरने की संभावना 50% है, यानी अंडरवेट होना ओवरवेट होने से ज्यादा नुकसानदायक है। अंडरवेट होने से आपका इम्यून सिस्टम कमजोर हो सकता है, आपको इन्फेक्शन होने का खतरा बढ़ सकता है, आपको ओस्टियोपोरोसिस होने का खतरा बढ़ सकता है। ओस्टियोपोरोसिस का मतलब है हड्डियों का कमजोर होना। अंडरवेट होने से आपको फर्टिलिटी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, सार्कोपीनिया नाम की बीमारी होने का खतरा बढ़ सकता है, डिमेंशिया नाम की बीमारी होने का खतरा बढ़ सकता है। सार्कोपीनिया एक age related muscle wasting disease होती है जिसमें उम्र बढ़ने पर मांसपेशियों का साइज छोटा हो जाता है और डिमेंशिया भी एक एज रिलेटेड डिजीज है जिसमें दिमागी समस्याएं आती हैं। अंडरवेट होने के बहुत से कारण हो सकते हैं जैसे eating disorders, thyroid problems, coeliac disease, diabetes और इन्फेक्शंस। अगर आप वजन बढ़ाना चाहते हैं तो यह बहुत जरूरी है कि आप इसे सही तरीके से करें। अगर आप जंक फूड खाकर अपना वजन बढ़ाएंगे तो इससे आपका वजन तो बढ़ जाएगा, लेकिन इससे आपकी सेहत खराब हो जाएगी। बहुत सी ऐसी बीमारियां हैं जो मोटापे की वजह से होती हैं, जैसे हार्ट अटैक और टाइप 2 डायबिटीज। आजकल तो यह बीमारियां नॉर्मल वजन वाले लोगों को भी होने लगी हैं, तो मुझे यकीन है कि आप मोटे होकर इन बीमारियों को लेना नहीं चाहेंगे। इसके लिए आपको सही तरीके से वजन बढ़ाना होगा ताकि आपका वजन भी बढ़ जाए और आपको कोई बीमारी भी ना लगे। तो इसके लिए आपको ज्यादा फैट को अपने ऊपर नहीं चढ़ाना है, बल्कि आपको अपना मसल गेन करना है। वजन बढ़ाने का फार्मूला ये होता है कि आपका शरीर एक दिन में जितनी कैलोरीज को खर्च करता है, आपको उससे ज्यादा कैलोरीज खानी होती हैं। अगर आप धीरे-धीरे अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं तो आपको एक दिन में 300 से लेकर 500 कैलोरीज ज्यादा खानी होंगी। लेकिन अगर आप तेजी से अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं तो आपको एक दिन में 700 से लेकर 1000 कैलोरीज ज्यादा खानी होंगी। सही तरीके से वजन बढ़ाने के लिए प्रोटीन काफी महत्वपूर्ण होता है। अगर आप हाई प्रोटीन डाइट खाएंगे तो इससे आपका मसल वेट बढ़ेगा और मोटापा नहीं बढ़ेगा। आपको पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से एक दिन में 1.5 ग्राम से लेकर 2.2 ग्राम प्रोटीन जरूर खाना चाहिए। जिन चीजों में प्रोटीन ज्यादा होता है वे हैं दूध, दही, पनीर, दालें और ड्राई फ्रूट। ज्यादा प्रोटीन खाने के साथ साथ आपको ज्यादा कार्बोहाइड्रेट्स और ज्यादा फैट भी खानी है। आपके हर भोजन में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट होनी चाहिए। प्रोटीन से आपके मसल बिल्ड होंगे और अतिरिक्त कार्बोहाइड्रेट और फैट से आपको एक्स्ट्रा कैलोरीज मिलेंगी, जिससे आपका वजन बढ़ेगा। आपको ऐसी चीजें ज्यादा खानी होंगी जिनमें एनर्जी ज्यादा होती है, जैसे बादाम, अखरोट, मूंगफली, किशमिश, खजूर, फुल फैट वाला दूध, फुल फैट वाला दही, चीज, पनीर, मक्खन, देसी घी, क्रीम, खोया, साबुत अनाज जैसे दलिया, ओट्स, ब्राउन राइस, आलू, शकरकंद, केला, डार्क चॉकलेट और पीनट बटर। इन चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा कैलोरीज होती हैं जो आपको वज़न बढ़ाने में मदद करेंगी। लेकिन आपको इस बात को पक्का करना होगा कि जो एक्स्ट्रा कैलोरीज आप खा रहे हैं उनसे आपके मसल्स बड़े हों, ना कि आपका पेट। इसके लिए आपको एक्सरसाइज करनी होगी। अगर आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो फिर आपका मसल वेट नहीं बढ़ेगा, बल्कि आपका पेट बढ़ेगा। इसलिए आपको एक्सरसाइज ज़रूर करनी है। आपको खाना खाने से पहले कभी भी पानी नहीं पीना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका पेट पहले ही पानी से भर जाएगा और आपके लिए ज़्यादा कैलोरीज को खाना मुश्किल हो जाएगा। दिन में जब भी आपको प्यास लगे तो आप पानी ना पीकर दूध पिएं। इससे आपकी प्यास भी बुझ जाएगी और आपको एक्स्ट्रा कैलोरीज भी मिल जाएंगी। इसके अलावा जब भी आप चाय या कॉफ़ी पिएं तो आप साथ में उसके बीच में क्रीम या मलाई डालकर पिएं, इससे भी आपको एक्स्ट्रा कैलोरीज मिलेंगी। कुछ लोगों के लिए वजन बढ़ाना मुश्किल हो सकता है क्योंकि बॉडी का वेट एक जगह पर सेट हो चुका होता है। अगर आप इसे बढ़ाने की कोशिश करते हैं या कम करने की कोशिश करते हैं तो आपका शरीर आपके मेटाबॉलिक रेट को एडजस्ट करके और आपकी एपेटाइट को एडजस्ट करके आपके पुराने वेट को मेंटेन करने की कोशिश करता है। कुछ लोग जब वजन बढ़ाने के लिए ज्यादा कैलोरीज खाते हैं तो उनका शरीर अपने पहले वाले वेट को मेंटेन करने के लिए भूख कम कर देता है और मेटाबॉलिक रेट को बढ़ा देता है, जिससे उन्हें वजन बढ़ाने में मुश्किल होती है। इसलिए वजन बढ़ाने के लिए आपको जबरदस्ती भी खाना पड़ सकता है। वजन बढ़ाना लंबी रेस दौड़ने जैसा है, ना कि 100 मीटर की छोटी रेस दौड़ने जैसा। वजन बढ़ाने में समय लगता है और इसके लिए आपको लगातार प्रयास करते रहना होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।